नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन का RPSC का जो पेपर है, physics का जो पेपर है हमारा, वो 2013 वाला जो पेपर है वो सॉल्व करेंगे, जिसका अपन ने जो सीरीज़ लिया है वो ए लिया है आपका। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन था कि dimension formula for the force is, force का डायमेंशन फार्मूला क्या होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये आपका। जस्ट हमने आंसर लिख दिया कि F equal to M A होता है और मास एम मास होता है आपका, ये आपका acceleration होता है, और इसको जस्ट आपने कन्वर्ट कर लिया वेलोसिटी वाले फॉर्मूले में और डिस्टेंस के फॉर्मूले में। आपको पता है एम का कैपिटल एम बनेगा और ये डिस्टेंस है तो एल बन जाएगा आपका, 1 हो जाएगा, और टी का माइनस टू हो जाएगा। तो आपका आंसर नंबर जो है वो क्या हो जाएगा, M L one T minus two, जो कि आपके यहाँ पर आंसर नंबर जो 3 है वो सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि the percentage error in measurement of mass and speed are 2% and 3% respectively. देखो आपके जो मास में जो दिया, मतलब द्रव्यमान के अंदर जो त्रुटि दी गई वो कितनी है, 2% है, और स्पीड में 3% है। Estimate maximum error in kinetic energy, आपको मैक्सिमम एरर फाइंड करनी है kinetic energy के अंदर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था अपना ये। देखो kinetic energy का फॉर्मूला आप सब जानते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, ठीक है। और आपको क्वांटिटी और एरर दी गई है। क्वांटिटी क्या दी गई, मास दी गई है, 2% एरर है उसमें, स्पीड में 3% एरर है आपका। ये आपका फॉर्मूला रहा और इस फॉर्मूले को मैंने कन्वर्ट कर लिया है एरर वाले फॉर्मूले में। Kinetic energy के फॉर्मूले को जब मैं एरर वाले फॉर्मूले में लिखूंगा, आपको पता है कि जब मल्टीपल होता है तो क्या होता है, हमेशा वो एडिंग में हो जाता है। तो इस प्रकार से वो क्या होगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा आपका, डेल्टा एम अपॉन एम और डेल्टा वी अपॉन वी हो जाएगा और 2 आपका आगे आ जाएगा। अब आपको देखो दोनों आपको ये गिवन है, आपको केवल यहाँ पुट करना है और जिसको सॉल्व करना है, तो कितना आएगा, 8% आएगा, जो कि आपका, आपके पेपर के अकॉर्डिंग जो आंसर होगा आपका नंबर 2 सही होगा आपका। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं ना। An object move in a direction x, sorry object move in positive x direction with a constant acceleration, वो acceleration आपको ये दिया हुआ है, स्पीड आपको इतनी दी हुई है, दो सेकंड लेटर, दो सेकंड के बाद में ऑब्जेक्ट एट 65 मीटर होगा, देन acceleration फाइंड आउट करना है। ये सिंपल एक न्यूटन की जो मोशन इक्वेशन होती है ना, उससे संबंधित क्वेश्चन था आपका। देखो अपन ने न्यूटन की मोशन इक्वेशन यूज की है, उस इक्वेशन कौन सी इक्वेशन यूज की है, डिस्टेंस वाली यूज की, एक्स बराबर U T plus half A T square वाली। एक्स क्या आपका डिस्टेंस है, इनिशियली वो कहाँ पर था, इनिशियल डिस्टेंस ए पॉइंट मान लेते हैं, वो 5 मीटर पे था, और फाइनल डिस्टेंस पे जो है वो 65 मीटर पे था। तो इसका डिस्टेंस का जो इसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की 2 सेकंड के अंदर, वो कैसे पता लगेगा, वही फाइनल माइनस इनिशियल से पता लगेगा।
तो आपको पता है पैंसठ माइनस पाँच कितना होगा आपका, साठ मीटर। ये आपका जो होगा डिस्टेंस ट्रेवल हो जाएगा। यू आपकी इनिशियल वेलोसिटी है जो आपको कितनी दी हुई है, दस मीटर पर सेकंड दी हुई है। टी आपका टाइम दो सेकंड दिया हुआ है। अब तो आपको कुछ नहीं करना है, अब तो केवल वैल्यूज़ को पुट ही करना है। सारी वैल्यूज़ को आप पुट करके और देखोगे तो acceleration कितना आएगा आपका, एट्टी अपॉन फोर, यानी कि ट्वेंटी मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो आपका होगा वो acceleration आएगा और आपका आंसर नंबर टू जो है वो आपका सही होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार के ऊपर। क्वेश्चन नंबर चार कहते हैं कि football player kick a ball at angle of 37 degree from the horizontal with a speed of 20 metre per second. एक फुटबॉलर है, उसने ग्राउंड से अपने एक पैर से किक किक मारा है अपना जो फुटबॉल को। Assuming that the ball move in a vertical plane, और वो वर्टिकली जो है वो मूव कर रही है, the horizontal range of the ball, और आपको हॉरिजॉन्टल रेंज निकालनी है कि बॉल कितनी दूर जाके गिरेगी। कुछ डाटा आपको गिवन है यहाँ पर। तो इसके लिए देखो हमने क्या किया, जस्ट एक डायग्राम बना लिया है ना, कि फॉर्मूला ऑफ रेंज का क्या होगा। मान लिया उसने यहाँ से किक किया और बॉल जो है वर्टिकल प्लेन में गई और यहाँ पर आके गिर गई। ये रेंज अपने को ज्ञात करनी है। और इसका फॉर्मूला सिंपल क्या होता है, R equal to U square sine two theta upon G होता है। यू आपको गिवन है बीस मीटर पर सेकंड आपको गिवन है आपको, जी आपको गिवन है, साइन थर्टी सेवन डिग्री का एंगल आपको गिवन है आपको। इस फॉर्मूले में सारी वैल्यू पुट कर दीजिए, लेकिन एक प्रॉब्लम आएगी, जैसे आप थीटा की वैल्यू को पुट करोगे आप अगर, तो वो जो थर्टी सेवन जो डिग्री है वो दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना, आपके ऊपर वाले फॉर्मूले में अकॉर्डिंग, तो अपन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसके लिए अपन ने क्या किया कि यहाँ पर जो साइन टू थीटा है उसको एक्सपेंड कर लिया two sine theta cos theta वाले फॉर्मूले में। साइन थीटा की वैल्यू तो पता है, कोस थीटा की वैल्यू पता नहीं है, उसके लिए मैंने ये आइडेंटिटी काम में ले ली, cos square theta plus sine square theta और वन होगा और कोस थीटा वैल्यू क्या आ जाएगी, one minus sine square theta आ जाएगी। यही वैल्यू जो है मैंने यहाँ पर ला करके सिंपल पुट कर दिया आपके। अब तो कुछ नहीं करना, तो कैलकुलेशन करनी है, आप आराम से कैलकुलेशन कर सकते हो बैठ करके। और लास्ट रिजल्टेंट आंसर आएगा 38.4 मीटर जो आपका है वो आंसर आएगा, जो आपके क्वेश्चन, अ, बुकलेट के अनुसार जो है वो आंसर नंबर फोर सही होगा आपका। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है कि if resultant force of two force F and F acting on a particle is F. देखो दो, the if resultant of two force, ये दो फोर्स हैं जिनका रिजल्टेंट जो है वो उस पार्टिकल पे कितना लग रहा है, वापस F ही लग रहा है, है ना। Then the angle between the two forces, इन दोनों फोर्सेस के बीच में एंगल क्या होगा। देखो बहुत इजी क्वेश्चन था ये। उन्होंने कहा कि रिजल्टेंट कितना है आपका, F है। रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या होता है कि दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट हमेशा कोसाइन रूल से निकाला जाता है। तो क्या होगा, F square plus F square plus two F F cos theta, मतलब ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos theta होगा।
और आपको ये थीटा आपको ज्ञात करना है। अब तो क्या है, आपको सिंपल सॉल्व तो करना है बस, केवल इसको इधर आप दोनों तरफ स्क्वायर करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। F इसमें दोनों में कॉमन ले सकते हो आप। कॉमन लेने के बाद में आपका जो फॉर्मूला है कुछ इस प्रकार से मॉडिफाइड हो जाएगा आपका, और कोस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, one minus one by two N की minus one by two value आएगी। तो कोस थीटा की कौन सी ऐसी वैल्यू है, कौन सा ऐसा एंगल है जिसके लिए value minus one by two आती है, वो होती है वन ट्वेंटी डिग्री के लिए। तो हमारी क्वेश्चन बुकलेट के अनुसार इसका आंसर क्या होगा, टू इसका आंसर हो जाएगा हमारा। तो हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे बात करते हैं। क्वेश्चन सिक्स क्या कहता है कि the two masses m1 and m2 are acted upon by the equal force F, यानी कि कोई दो मास, दो द्रव्यमान है आपके m1 m2, उन पे equal force लग रहा है। The ratio a1 and a2, यानी कि दोनों acceleration का जो ratio है of the acceleration obtained by two masses, दोनों द्रव्यमानों के लिए ऊपर अगर सेम बल लग रहा है तो उनके acceleration का अनुपात क्या होगा। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन था आपका, ठीक है। मान लिया acceleration in mass m1, acceleration कैसे निकालोगे, न्यूटन के सेकंड लॉ से निकालोगे आप, F is equal to M V वाले से। acceleration आपका ये होगा। दूसरे मास पर acceleration आपका क्या होगा, ये होगा आपका। acceleration का आपसे ratio पूछा गया है, आपने इसका अनुपात कर लिया। आपको पता है कि एफ वन और एफ टू जो है वो दोनों क्या है, F के बराबर, क्योंकि दोनों पर क्या हो रहा है, सेम फोर्स लग रहा है। इसका अनुपात आप करोगे तो क्या आएगा, M two ratio M one आएगा, जो आपकी प्रश्न पत्र के अनुसार आंसर नंबर टू जो है आपका वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है आपका कि the reading of two ideal spring balance one and second are respectively. आपको जो डायग्राम दिया हुआ है उस डायग्राम में दो स्प्रिंगों को बैलेंस किया गया है और नीचे आपका फोर के जी जो आपका है वो मास हैंग किया गया, लटकाया गया है। तो वो कह रहा है कि इस स्प्रिंग पर कितना मास फील होगा और इस स्प्रिंग पर जो है वो कितना मास फील होगा। तो देखो मैंने इसका डायग्राम पूरा हूबहू बना लिया है, है ना। As spring are jointed in series, आपको पता है कि स्प्रिंग दोनों सीरीज में ज्वाइंट की गई है, and both spring force will be same in both spring in equilibrium condition. Equilibrium की कंडीशन के अंदर दोनों स्प्रिंग उतना ही फोर्स जो है वो एक्सपीरियंस करेगी, जितना फर्स्ट कर रही है उतना ही सेकंड करेगी। और यहाँ पर जो मास जो लटकाया वो कितना लटकाया गया, फोर के जी लटकाया गया है। तो फर्स्ट वाली भी जो है वो फोर के जी ही एक्सपीरियंस करेगी और सेकंड वाली भी क्या करेगी, फोर के जी ही एक्सपीरियंस करेगी। क्यों करेगी, क्योंकि ये दोनों सीरीज में लगी हुई है, ठीक है। तो आपका आंसर नंबर जो फर्स्ट होगा वो आपका सही हो जाएगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। A automobile is moving along a road with speed V zero. कोई ऑटोमोबाइल वाला है आपका, ठीक है, वो इस स्पीड से चल रहा है रोड पे। If the coefficient of static friction, यानी कि रोकने वाला जो आपका घर्षण होता है आपका, Between tyre and road is mu S, आपको टायर और रोड के बीच में लगने वाला जो फ्रिक्शन है वो ये दिया गया है। What is the shortest distance in which automobile can be stopped, यानी कि ऑटोमोबाइल को मान लिया अचानक ब्रेक लगाना हो गया अगर, तो वो ब्रेक लगाने के बाद भी ऑटो वाला जो है वो कितनी दूर जाने के बाद में वो रुक जाएगा, वो अपने को जो है वो, वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है अपने को। बहुत ही अच्छा प्रैक्टिकल क्वेश्चन था अपना ये। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि using the Newton equation of motion है, न्यूटन की इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करेंगे और वो वाली कौन सी थर्ड वाली इक्वेशन यूज करेंगे, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S वाली यूज करेंगे। वी आपकी फाइनल स्पीड है, यू आपकी इनिशियल स्पीड है, ए आपका acceleration है और एस आपका डिस्टेंस है जो आपको ज्ञात करना है। व्हेन ऑटोमोबाइल इज स्टॉप्ड, जब ऑटोमोबाइल वाला मान लिया कि उसने ब्रेक लगाया और वो कुछ दूर जाने के बाद स्टॉप हो गया, तो उसकी जो फाइनल वेलोसिटी होगी वो क्या हो जाएगी आपकी, जीरो हो जाएगी आपकी। और इनिशियल वेलोसिटी जो है वो वी जीरो स्क्वायर हो जाएगी। क्यों? ये हमें हमारे क्वेश्चन में गिवन है कि आपको initial velocity V zero square लेनी है आपको। और आपका जो acceleration है वो किस पर निर्भर करेगा, वो आपके घर्षण पर निर्भर करेगा। वो क्या होगा, ए बराबर माइनस म्यू एस जी, वो स्टैटिक फ्रिक्शन का गुणा होगा विथ ग्रेविटी। इस वैल्यू को आप यहाँ पुट कर दीजिए, मैंने इसको इधर सेंड कर दिया तो माइनस में हो गया। अब इसको सॉल्व कर लीजिए और एस जो आपका डिस्टेंस है, आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा, उसकी वैल्यू आपको ये इस प्रकार मिलेगी, जो मिलेगी V zero square two mu S G, जो आपकी प्रश्न पत्र के अनुसार आंसर नंबर टू जो आपका वो क्या होगा, सही होगा। अब बात करते हैं पर क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि, कि a spring when stretch by two centimetre, मान लिया कोई स्प्रिंग है उसे दो सेंटीमीटर खींचा गया है, has a potential energy U, और अब उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, यू है मान लिया। If it is stretched by ten centimetre, अब उसको दो सेंटीमीटर की जगह दस सेंटीमीटर तक खींच दिया गया है, then the potential energy became, अब कह रहे हैं कि पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी उसकी। तो देखो इधर हमने ये एक स्प्रिंग ले ली मान लिया, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग को अपन ठीक इस प्रकार लिखते हैं, यू बराबर one by two K X square लिखते हैं, कि स्प्रिंग कांस्टेंट होता है, एक्स डिस्प्लेसमेंट होता है। मान लिया पहले स्प्रिंग को आपने दो सेंटीमीटर आपने उसको खींचा, आपने उसको, तो दो सेंटीमीटर आपने उसमें क्या किया, एक्सटेंशन किया, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फिर दो सेंटीमीटर हो जाएगी। उसको मैंने यहाँ पुट किया पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग मेरे, है ना। तो वहाँ पर क्या होगा, सिंपल एक्स टू पुट करोगे तो क्या होगा, टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर हो जाएगा, और ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और आपका के की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पर, यू बाई टू। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जब मैं सेकंड वाले को सॉल्व करूँगा तो मुझे के की वैल्यू की रिक्वायरमेंट होगी, इसलिए, है ना। Now if stretch up to ten centimetre, मान लिया अब इस स्प्रिंग को मैं दो सेंटीमीटर ना खींच के दस सेंटीमीटर खींचता हूँ अगर, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा आपका, दस हो जाएगा आपका। तो सिंपल इस फॉर्मूले में आप एक्स की जगह आप क्या करोगे, टेन की वैल्यू पुट करोगे और के की वैल्यू आप ऊपर वाले से लेके आ जाओगे। आप इसको पुट करके आप सॉल्व करोगे तो यू डैश जो आपका टेन सेंटीमीटर स्ट्रेच करने पर पोटेंशियल एनर्जी की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, ट्वेंटी फाइव यू होगी आपकी। जो आपकी Rpsc के इसे आंसर शीट के अनुसार आपका आंसर नंबर जो फोर होगा वो आपका सही होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अब टेन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है आपका कि a particle of mass M moving with velocity five metre per second, कोई five metre per second velocity move कर रहा है, मेक ए, हम्म, ये क्या है आपका, make a on, make a head collision on elastic collision with ideal particle, मतलब कोई हेड टू हेड कोई कोलिजन कर रहा है और वो इलास्टिक कोलिजन कर रहा है, ठीक है, which is initially at rest, और वो जो है वो प्रारंभिक तौर पे वो स्थिर है। The final velocity of first particle is क्या होगा। देखो एक पार्टिकल जो है आपका वो आपका मूव करके आ रहा है, जो आपको क्वेश्चन में देखो दिया हुआ है, क्वेश्चन में थोड़ा क्लियर नहीं हो रहा था तो मैंने मान लिया कि फर्स्ट पार्टिकल जो है वो आपका ये एम वन पार्टिकल है और इसकी इनिशियल वेलोसिटी आपकी यू वन है। सेकंड पार्टिकल एम टू है आपका, जिसका मास एम टू है आपका, उसको रेस्ट पर रखा हुआ है, मतलब उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। दोनों पार्टिकल में के अंदर टक्कर हुई और टक्कर के बाद में पहले पार्टिकल की वेलोसिटी वी वन मान ली मैंने, सेकंड वाले की पार्टिकल की वेलोसिटी मैंने वी टू मान ली मैंने। आपको बताया कि जब भी इलास्टिक कोलिजन होता है तो बिफोर एंड आफ्टर जो आपका, जो कंजर्वेशन लॉ होते हैं वो होल्ड होते हैं। कौन से वाले? kinetic energy वाले और आपके लीनियर मोमेंटम वाले। kinetic energy का जो है वो कंजर्वेशन लॉ इस प्रकार होल्ड होगा, लीनियर मोमेंटम का आपका इस प्रकार होल्ड होगा। अब आपको करना क्या है, आपको जब आप इसको सॉल्व करोगे, है ना, मैं यहाँ सॉल्व नहीं करूँगा, आपने कई बार आपकी नोटबुक में, अपने क्लासिकल मैकेनिज्म में आपने कई बार इसको वर्कआउट किया है कि अपन को वी वन फाइंड आउट करना है। आपको क्या करना है, आपको यू टू की वैल्यू आपको जीरो रखनी है आपको, और वी टू की वैल्यू यहाँ से निकाल करके इसमें पुट करनी है और आपको वी वन की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। वी वन की वैल्यू इस प्रकार से फाइंड आउट हुई। इस फॉर्मूले में यू वन भी है और यू टू भी है। हमें पता है कि यू टू की वैल्यू जीरो होगी क्योंकि हमारे क्वेश्चन में गिवन है, ये पोर्शन पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा और एम वन और एम टू दोनों सेम हो जाए। क्यों? आइडेंटिकल पार्टिकल गिवन है आपको कि दोनों पार्टिकल आइडेंटिकल है, मतलब दोनों का मास भी क्या होगा, सेम होगा। आइडेंटिकल पार्टिकल रखते ही क्या होगा, वो आपका एम वन और एम टू जो एम के बराबर हो जाएगा और आपका यू टू जीरो हो जाएगा। इसको पुट करोगे तो आपकी वी वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आपकी जीरो मीटर पर सेकेंड आ जाएगी आपकी। मतलब आइडियल, आइडियल पार्टिकल केस में क्या होगा, पहले वाले पार्टिकल की वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी आपकी। और आपने ये कैरम वाले में भी देखा होगा कि जब अपन जो अपना स्ट्राइकर के अलावा जो तो अपने कॉइन्स होते हैं, एक कॉइन को दूसरे कॉइन पे मारते हो तो क्या होता है, पहला कॉइन स्टॉप हो जाता है, दूसरा कॉइन क्या होता है, मूव करने लग जाता है। वही वाला केस था यहाँ पर ये। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं, जो एक सिंपल एक फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था कि the moment of inertia of a solid sphere about its diameter will be, यानी कि डायमीटर के रिस्पेक्ट में moment of inertia solid sphere का क्या होगा। सिंपल एक फार्मूला क्वेश्चन था, मैंने इसको डायरेक्टली एक टेबल की फॉर्म में लिख दिया है कि सॉलिड स्फीयर के डायमीटर के रिस्पेक्ट में जो है वो कितना होता है, two by five M R square होता है, जो हमारे आंसर शीट के अकॉर्डिंग आंसर नंबर टू हमारा सही है। इसके अलावा भी देखो मैंने सॉलिड सिलेंडर के लिए, होलो सिलेंडर के लिए और सर्कुलर डिस्क के लिए मैंने यहाँ पर लिखा है, आप चाहो तो इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। हो सकता है कि भविष्य में हमसे इनमें से कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। अब बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है कि torque applied on a body and its rotational kinetic energy are express as follow. यानी कि अगर कोई बॉडी के ऊपर टॉर्क अप्लाई किया जा रहा है, आपको पता है कि अगर किसी बॉडी पर टॉर्क अप्लाई होता है इसका मतलब क्या होता है, वहाँ पे रोटेशन मोशन हो रहा होता है, ठीक है। और रोटेशन मोशन का मतलब क्या होगा कि कोई ऑब्जेक्ट किसी एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट की दूरी कोई आर होगी और वहाँ उस रेडियस के पाथ पर वो क्या होगा, घूम रहा होगा। टॉर्क का सिंपल फॉर्मूला होता है आर क्रॉस F, है ना, जो रोटेशन को शो करता है। और आपको पूछा गया है kinetic energy के रिस्पेक्ट में पूछा गया है, तो kinetic energy क्या होती है आपकी, एक बटा दो M R M V square होती है आपकी। kinetic energy रोटेशन में एम जो होता है वो हमेशा मोमेंटम ऑफ इनर्शिया से रिप्लेस हो जाता है, द्रव्यमान आपका रोटेशन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया से रिप्लेस हो जाता है और वो ठीक किस प्रकार लिखा जाता है, I equal to M R M R square लिखा जाता है। यहाँ से एम की वैल्यू पुट निकाल लीजिए और इस वैल्यू को यहाँ पुट कर दीजिए। आपकी kinetic energy जो है आपकी क्या होगी, वो एक बटा दो आई अपॉन आर स्क्वायर और वी स्क्वायर होगी। और इसको आप अगर मैच करना चाहें हमारे आंसर शीट के अकॉर्डिंग अगर, तो हमसे पूछा गया है कि पहली बात तो है कि टॉर्क क्या होगा, है ना। टॉर्क हमने कह दिया कि आर क्रॉस F होगा आपका। F को आप क्या लिख सकते हो, चेंज इन मोमेंटम, यानी कि delta P upon delta T लिख सकते हो। तो देखो या तो आर क्रॉस F सीधा सीधा पूछ लिया इन्होंने तो टॉर्क होगा। kinetic energy क्या होगी, एक बटा दो I V square upon R square होगा, ठीक है, I I V square upon R square. Answer number three जो होगा आपका क्या होगा, आपका सही होगा। अब बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहते हैं कि if the frequency of a particle performing S H M is F then frequency of its kinetic energy. मान लीजिए कोई एस एच एम हो रहा है, उस पार्टिकल की जो फ्रीक्वेंसी है वो F है अगर, तो उसकी kinetic energy की जो है फ्रीक्वेंसी क्या होगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन था देखो आपका ये। देखो कंडीशन ऑफ एस एच एम लगा दिया मैंने, मान लिया कोई एक पार्टिकल है जिसका डिस्प्लेसमेंट इस प्रकार रिप्रेजेंट किया गया है, एक्स डिस्प्लेसमेंट है, F आपकी फ्रीक्वेंसी है। अगर वो एस एच एम करता है अगर, तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो रही है, ओमेगा बराबर टू पाई एफ एन की फ्रीक्वेंसी कितनी हो रही है उसकी, F हो रही है, जो हमें हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है।
वो कह रहा है kinetic energy की निकालिए आप। तो kinetic फॉर्मूला क्या होता है, एक बटा दो एम वी स्क्वायर होता है। हमें अब वी चाहिए तो वी के लिए मैंने क्या किया, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया आपको मैंने इसको, और ये वैल्यू पूरी मैंने पुट कर दी यहाँ पे। यहाँ उस वैल्यू में कोस स्क्वायर आ गया, उसको मैं जस्ट ओपन कर लिया मैंने, किसमें, सिंपल एक फॉर्मूला होता है ना कोस स्क्वायर टू ओमेगा वाले फॉर्मूले से, ठीक है। तो उसको मैंने जब पुट किया तो मेरा इस प्रकार से चेंजमेंट हो गया। इसको मैंने अंदर गुणा कर दिया तो मैंने देखा कि यहाँ पर भी एक फ्रिक्वेंसी आई है, यहाँ पर भी फ्रिक्वेंसी आई है, और यहाँ पे क्या आया, कोस टू ओमेगा टी आया। ओमेगा को मैंने ओपन कर लिया सिंपल टू पाई एफ से, टू पाई एफ। अब यहाँ फ्रिक्वेंसी कितनी आ रही है, टू एफ आ रही है, क्योंकि ये टू जो है वो इसके अंदर चला गया। पहले जब एस एच एम था तब फ्रिक्वेंसी कितनी आ रही थी, एफ आ रही थी। kinetic energy के फॉर्मूले में फ्रिक्वेंसी कितनी आ रही है, टू एफ आ रही है आपकी। तो frequency of kinetic energy of S H M is twice, है ना, वो कितनी होगी, टू एफ होगी। तो आपका आंसर नंबर जो फोर है वो आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर अब बात करते हैं अपन फोर्टीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहते हैं कि which one of following expression represents force oscillator, यानी कि कौन सी ऐसी जो आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन है जो फोर्स्ड ऑसिलेटर को रिप्रेजेंट करती है। तो देखो इसके लिए मैंने आपका सॉल्यूशन लिख रखा है कि जो फोर्स ऑसिलेटर जो होता है आपका, मान लिया कोई कि ये आपका जो है वो पेंडुलम है आपका, वहाँ उसको फोर्स ऑसिलेटर इधर वर्क करना है तो क्या होगा कि वहाँ पर अपन इसके ऊपर एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे, है ना, इसको मूव कराने के लिए वो एक्सटर्नल फोर्स इस प्रकार लिखा जाएगा। फिर क्या होगा कि ये डैम्प होगा, मतलब अवमंदन होगा, ये धीरे धीरे ग्रेविटी की वजह से रुकने का प्रयास करेगा। उसको आपने क्या किया, इस ठीक इस प्रकार लिख दिया आपने उसको, है ना, minus B delta X upon delta T, B यहाँ पर डैम्पिंग कांस्टेंट है, ठीक है। और रिस्टोरिंग फोर्स मतलब ये अपने आप को अपनी आपने जो एक्सटर्नल फोर्स है उसको आपने क्या किया, डिस्टर्ब कर दिया, तो ये अपनी मेन पोजीशन में आने का प्रयास करेगा, तो वो आपका रिस्टोरिंग फोर्स होगा माइनस के एक्स। अब तीनों फोर्स को आप कंबाइन कर दीजिए, तीनों फोर्स को कंबाइन करोगे तो आपको इस प्रकार फोर्स मिलेगा आपको। तीनों फोर्स की वैल्यू मैंने यहाँ है जिसे पुट कर दी मैंने यहाँ पर, थोड़ा सा मैंने करेक्शन किया, कुछ नहीं किया मैंने, इस एम को मैंने जो है वो इधर सेंड किया और कुछ क्वांटिटी को मैंने यहाँ पर देखो कुछ एक फॉर्मेटिंग फॉर्म में चेंज कर दिया, जो अपन सिंपल हमारी वेव वाली जो बुक है उसमें हम कई बार हम लोग करते आए हैं वहाँ पर, उसको चेंज करने के बाद आप इसको जो है वो फॉलो कर लेना इसको, जैसे मैंने आपको जो क्वेश्चन में लिखा है वैसे फॉलो कर लेना इसको। आपको ध्यान रखना कि यहाँ मैंने एक्स ले रखा है, मैं यहाँ पे उसको रिप्लेस कर रहा हूँ वाई से, क्यों, क्योंकि हमारे जो आंसर बुक जो दी हुई है ना आपकी, ये जो RPSC की क्वेश्चन बुक, उसके अंदर वाई से रिप्रेजेंट किया गया है, कुछ भी चेंज नहीं किया, एक्स को वाई से रिप्लेस कर लिया गया है और साइन ओमेगा टी को रिप्लेस कर लिया गया है साइन पी टी से। ये भी क्यों किया मैं बताऊंगा आपको। और आपकी जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो इस प्रकार रिफ्रेश हो जाएगी आपकी। और यहाँ पर मैंने ओमेगा को पी टी इसलिए चेंज किया क्योंकि हमारे ये जो है वो क्वेश्चन वाले जो बुकलेट है हमारे उसके अंदर ये हमारा दिया हुआ है। तो हमारा जो आंसर नंबर जो चार होगा, सॉरी है ना, जो आंसर नंबर जो चार होगा वो हमारा क्या होगा एग्जैक्टली सही होगा। अब हम एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लेते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका ये।
Escape velocity from earth is 11.2 kilometre per second, यानी धरती से बाहर जाने के लिए इतनी स्पीड चाहिए। Radius and mass of Mars, इनकी मंगल ग्रह की जो रेडियस और उसका द्रव्यमान जो है वो about half and one tenth respectively, यानी कि उसका जो रेडियस है वो तो आधी है और मास है उसका वन टेंथ कर दिया उन्होंने टू द अर्थ, अर्थ के रेस्पेक्ट में। The escape velocity from Mars will be, यानी कि मंगल ग्रह से एस्केप करने के लिए कितनी वेलोसिटी होगी। तो देखो इधर यहाँ पर escape velocity of earth and Mars के लिए मैंने सीधा फॉर्मूला लिखा है कि अर्थ के लिए एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला इस प्रकार लिखा जाता है। वो कितनी दी हुई है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड दी हुई है आपको। इसी में ही मार्स वाली कंडीशन लगा देते हैं। कंडीशन क्या थी कि उसका द्रव्यमान तो होगा वो कितना हो जाएगा, एक बटा दस हो जाएगा, और उसकी जो रेडियस है वो क्या हो जाएगी, आर बाई टू हो जाएगी। ये वैल्यू यहाँ पुट करोगे तो वो किसकी एस्केप वेलोसिटी आ जाएगी, मार्स की एस्केप वेलोसिटी आ जाएगी। अब क्या करना है, बस इक्वेशन नंबर टू को और इक्वेशन वन को आप एक रेशनल ले लो, अनुपात में ले लो आप। इसको आप अनुपात में लोगे तो देखो वी एम जो है वो क्या है, मास की एस्केप वेलोसिटी है, वो कितनी आएगी, eleven point two multiply one upon root five आएगी। इसको आप मल्टीप्लाई कर लेना और सॉल्व कर लेना, आपका जो मास की एस्केप वैल्यू कितनी आएगी, फाइव किलोमीटर पर सेकेंड आएगी, जो हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आंसर नंबर फोर जो है हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से जो है हमारे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you.